इधर की दुनिया उधर करना पुराणों में वडित कथा के अनुसार शिप परवती के दो पुत्रों थे एक का नाम कार्ती के था तथा दूसरे का नाम गडेश जब दोनों बाले अवस्था में थे तो वे अपनी माता के पास तरह तरह की खेल खेला करते थे दोनों बहुत छोटे थे और अपनी विभिने कीडाओं के द्वारा पारवती का मन बहलाया करते थे पारवती आनंद विभूर होकर उनकी कीडाओं को देखा करती थे एक दिन की बात है दोनों बाला कापस में खेल गए थे मम्ता से परिपून पारवाती बालकों को निहा रही थी चारो और प्रेम के वर्षा हो रही थी देवताओं ने जब ये द्रश देखा तो वे भी आनंद विभूर हो पुलकित हो थे अतधिक प्रसंद होकर उन्होंने पारवाती को एक लड़ू दिया परवाती ने वो लड़ू ले लिया लड़ू देखकर वो दोनों बालक मचलने लगे दोनों ही लड़ू को लेना जाते थे गड़ेश कहते मैं लूंगा कार्टिके कहते मैं लूंगा दोनों ही बालकों में इस बात को लेकर खुर लग गई ये देखकर पारवती बूली मैं इस लड़ों के दो टुकडे करके तुम दोनों को आधाधा नहीं दूंगी तब क्या होगा दोनों बच्चों ने पूछा पारवती ने कहा मैंने एक उपाय सोचा है दोनों बच्चों ने जिग्यासा पूर्ण माता की ओड़ देखा और पूछा माता किरपय वो उपाय बताएं पारवती ने कहा तुम दोनों मैंसे जो भी अपने आपको अधित धर्मात्मा सिद्ध कर देगा मैं वो लड़ों उसी क की और तीर्थ यात्रा पर निकल पड़े उन्होंने सोचा तीर्थों की यात्रा से बढ़कर धर्म का कार्य और क्या हो सकता है इससे जो लाब उन्हें मिलेगा वो उन्हें उनके भाई से अधिक धर्मात्मा सिद्ध कर देगा ऐसा विचार करके जितने भी बड़े-बड़ तीर्थतु थे, उन्होंने सबकी यात्रा करनी आरंप करें। उदर गड़े सोच रहे थे कि सबसे बढ़ा धर्मात्म कौन हो सकता हैiona यहीं सोचकर उन्होंने शिप पार्वती की चारों और परिक्रिमा की और उनके चरणों में प्रणाम किया तथा राद दिन उनकी सेवा करने लगे, धीरे-धीरे कई दिन गुजर गए कार्तिके अभी भी तीर्थों के दशन कर रहे थी जबकि गड़ेश माता-पिता की सेवा कर रहे थे गड़ेश ने माता-पिता की सेवा में इधर की दुनिय उधर करती कुछ दिन बाद कार्ति के लोटे जब उन्हें पता चला कि गडेश कहीं भी नहीं गए तथा वहीं रहकर माता पिता की सिवा करते रहे तो कार्ति के मन ही मन बहुत प्रसन हुए वे सोचने लगे मैंने सभी तीरतों के दर्शन कर लिए मुझसे बड़ा धर्मात्म भला कौन हो सकता है जबकि गडेश यहीं रहे उन्होंने तो कोई भी धर्मिक कार नहीं किया ये सोचकर वो और अधिक प्रसन हो गए कि अब पूरा का पूरा लड्डू उनका होगा उन्होंने परवती के पास पहुच का लड्डू मांगा गडेश ने भी लड्डू की मां पूराया और प्रेम पूर्वक समझाया तीर्थों की यात्रा देवी देवताओं की पूजा और वरतों से भी बढ़कर पवित्र कार माता पिता की सिवा है इसी कारण लड्डू पर गडेश का अधिकार बनता है अब कार्तिके को बास समझ में आ गई उन्होंने माता पिता के उपदेश को सहर्श सुविकार कर लिया वो प्रसंता पूर्वक दुवारा गडेश जी के साथ बाल की ड़ाओं में व्यस्त हो गए इस कहानी से हमें सीख मिलती है सलसार में सबसे पूर्ण कार माता पिता की सिवा है जिस परकार गडेश ने माता पिता की सिवा में दिन रात एक कर दिये और पुर्ण फल प्राप्त किया उसी प्रकार माता पिता की सिवा में सदेवतत पर रहना चाहिए